दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं phonepe business account kaise banaye। दोस्तों जब आप phonepe business account बना लेते हैं तो इसमें आपको काफ़ी तरह का फीचर्स मिलता है। जैसे हम फ्री क्यूआर कोड order करके मंगा सकते हैं, हम इसमें वॉइस नोटिफिकेशन भी लगा सकते हैं। जब हमारा क्यूआर कोड स्कैन करके कोई भी पेमेंट करेगा तो हमें वॉइस में नोटिफिकेशन मिलेगा कि आपको इतना रुपया प्राप्त हुआ। तो ये सभी फीचर्स मिलता है phonepe business में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बिल्कुल न्यू प्रोसेस में, बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में सीखेंगे कि phonepe business account कैसे बनाया जाता है और इसे कंप्लीट कैसे यूज किया जाता है। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको phonepe business application download करना होगा। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप उस पर क्लिक करके एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। उसके बाद ओपन करेंगे। ओपन करेंगे तो इसको हमें परमिशन देना होता है, तो यहाँ पे अलाउ करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर पाँच अंक का ओटीपी आता है। ओटीपी ऑटोमेटिक ही ले लेता है। अगर ऑटोमेटिक नहीं लेता है तो आप मैनुअली भी डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए ओटीपी भी आ गया, ऑटोमेटिक ले भी लिया। उसके बाद इसको हमें परमिशन देना होता है तो यहाँ पे अलाउ करेंगे। गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। यहाँ नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए इसके फीचर्स के बारे में बताया जाता है, जस्ट आपको नेक्स्ट करते जाना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा स्टार्ट नाउ, इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे हमें कुछ डिटेल देना होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप अपने बिजनेस का नाम देंगे। अगर आपका कोई शॉप है तो उसका नाम है तो यहाँ पे दे देंगे। अगर आपके पास कोई भी बिजनेस नहीं है तो आप यहाँ पे अपना नाम दे दीजिए। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए अदर्स का भी ऑप्शन है, इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक अपने शॉप का फोटो लगाना होगा। तो अगर आपके पास दुकान है, शॉप है तो उसका फोटो लगाएंगे, अन्यथा आप अपना ही फोटो लगा सकते हैं। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा लोकेशन ये ट्रैक करेगा। आप यहाँ पे देखेंगे, अगर आपका लोकेशन सही है तो यहाँ पे आ जाएगा, अन्यथा आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। तो जैसे हमारा लोकेशन यहाँ पे ले लिया है। उसके बाद यहाँ पे आप अपने फ्लैट का नंबर या फिर बिल्डिंग का नाम देंगे और कंटिन्यू। अब जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे देखिए एक्सेप्ट पेमेंट नाउ का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बता रहा है कि आप भीम यूपीआई का पेमेंट भी एक्सेप्ट कर सकते हैं और अगर आपके phonepe वॉलेट में पैसा होता है तो उसको भी आप अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉल कर सकते हैं। तो यहाँ कंटिन्यू।
उसके बाद इसमें हमें एक बैंक अकाउंट ऐड करना होता है। जैसे मान लीजिए कि कोई भी क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करेगा तो वो पैसा आप किस बैंक में लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे अकाउंट नंबर, उसी अकाउंट नंबर को दोबारा डालेंगे, यहाँ आईएफएससी कोड डालेंगे, यहाँ अकाउंट टाइप में आप सिलेक्ट करेंगे सेविंग अकाउंट है या फिर करंट अकाउंट है। उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट में एक रुपया ऐड किया जाएगा। ये चेक करते हैं कि आपका बैंक अकाउंट एक्टिव है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए हमारे बैंक अकाउंट को ये वेरीफाई कर लिए, यहाँ पर सक्सेसफुल का ऑप्शन आ गया है और एक रुपया हमारे बैंक अकाउंट में भी भेज दिया गया। उसके बाद दोस्तों एक्सेप्ट अनलिमिटेड पेमेंट्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए बिजनेस टाइप पूछेगा, आप इंडिविजुअल हैं, अगर आपका शॉप है अकेले काम करते हैं तो इंडिविजुअल, अगर पार्टनरशिप में है दो आदमी मिल करके काम करते हैं तो पार्टनरशिप, प्राइवेट है पब्लिक है यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। चलिए मैं इंडिविजुअल ही रहने दूंगा। उसके बाद कंटिन्यू। उसके बाद यहाँ पे हमें एक आईडी प्रूफ देना होता है, तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो ऊपर वाले में टिक मार्क लगाएंगे, यहाँ पे जीएसटी नंबर देंगे। लेकिन अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो इसमें टिक मार्क लगाएंगे और यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे और वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो ये आपके पैन कार्ड को भी वेरीफाई करेंगे और यहाँ पर देखिए सक्सेसफुल वेरीफाई कर लिए। उसके बाद डन पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही डन पर क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट सक्सेसफुल क्रिएट हो गया। और अब आप कभी भी इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का ही इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए कोई भी आपके क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करता है तो वो पैसा यहीं पे दिखेगा और यहाँ व्यू ऑल पर क्लिक करके टोटल ट्रांजैक्शन देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि जब आप इसमें अकाउंट बनाएंगे तो कई बार दो से तीन दिन तक टाइम लगता है आपके अकाउंट को वेरीफाई करने में, लेकिन इतना टाइम नहीं लगता है, दस से पंद्रह मिनट में ही वेरीफाई हो जाता है। तो यहाँ पे चलिए मैं दस पंद्रह मिनट वेट करता हूँ। अब दोस्तों देखिए इस एप्लीकेशन को मैं दस मिनट बाद ओपन किया तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे हमारा अकाउंट वेरीफाई हो भी गया। अब आप कभी भी ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का ही ऑप्शन आएगा। अपना क्यूआर कोड देखने के लिए यहाँ क्यूआर कोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका क्यूआर कोड आ जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसके अलावा आप क्यूआर कोड ऑर्डर करना चाहते हैं स्पीकर वाला, तो कैसे ऑर्डर करेंगे? तो ऑर्डर करने के लिए प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा मैनेज क्यूआर कोड, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा व्यू का, व्यू पर क्लिक करेंगे तो आप अपना क्यूआर कोड देख सकते हैं, पीडीएफ में डाउनलोड भी कर सकते हैं। लेकिन हम इसे ऑर्डर करके मंगाना चाहते हैं तो यहाँ से बैक आएंगे। तो यहाँ पर देखिए नीचे एक ऑप्शन आएगा रिक्वेस्ट मोर क्यूआर कोड्स, इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो जो भी आप एड्रेस इसमें ऐड किए हैं वो सभी एड्रेस यहाँ पे आ जाएगा। अगर इसमें कोई भी मिस्टेक होता है तो इसको सही करेंगे। उसके बाद रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका क्यूआर कोड ऑर्डर हो जाएगा और ये बिल्कुल फ्री है, पोस्ट ऑफिस के द्वारा आपके एड्रेस पर आ जाएगा। दोस्तों मैं यहाँ पे क्यूआर कोड ऑर्डर नहीं करूँगा क्योंकि मेरे पास कोई भी शॉप नहीं है, तो मैं यहाँ से बैक आता हूँ। अगर आप क्यूआर कोड मंगाना चाहते हैं तो इसी तरीके से क्यूआर कोड मंगाएंगे। उसके बाद दोस्तों कभी भी आप अपने प्रोफाइल को अगर चेंज करना चाहें तो यहाँ पे बिजनेस डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने बिजनेस का नाम कभी भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं, एड्रेस चेंज कर सकते हैं, तो ये सभी चीज़ें यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम इसमें वॉइस नोटिफिकेशन कैसे लगाएंगे तो इसके लिए फिर से प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए वॉइस नोटिफिकेशन का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन आ जाएगा। चलिए मैं हिंदी सिलेक्ट करता हूँ,
phonepe पर एक सौ रुपए मिले।
तो यहाँ पे वॉइस नोटिफिकेशन लग जाएगा। अब दोस्तों इसमें जो भी आप बैंक अकाउंट ऐड किए हैं इसको आप देखना चाहते हैं या फिर भविष्य में आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो यहीं पर ऑप्शन आएगा मैनेज बैंक अकाउंट, इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी आप बैंक अकाउंट ऐड किए होंगे वो यहीं पे शो करेगा। अगर आप कोई और भी बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ ऐड न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे और यहीं से बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे चलिए मैं यही बैंक अकाउंट रहने देता हूँ। उसके बाद बैक आएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आता है, आप शेयर पर क्लिक करके आप अपना क्यूआर कोड और आपका जो शॉप है उसका सभी डिटेल आप शेयर कर सकते हैं। उस लिंक पर उस क्यूआर कोड को स्कैन करके कोई भी पेमेंट कर सकता है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है स्टोर अपडेट का, आप यहाँ से अपडेट कर सकते हैं अपने स्टोर का। उसके बाद यहाँ पे आता है कस्टमर चैट का, आप इस पर क्लिक करके कस्टमर से चैट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है मैनेज स्टाफ का। दोस्तों मैनेज स्टाफ में क्या होता है कि आप अपने स्टाफ को मैनेज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमारा शॉप है और मैं अपने शॉप पे नहीं रहता हूँ, मैं कहीं दूसरी जगह रहता हूँ, तो जैसे मान लीजिए कि कोई भी मेरा क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करेगा तो नोटिफिकेशन मेरे पास आएगा और मैं अपने शॉप पर नहीं हूँ, मैं कहीं दूसरे जगह हूँ, तो बार-बार मेरे स्टाफ मेरे को कॉल करके पूछेंगे कि आपके पास इतना रुपया रिसीव हुआ या नहीं हुआ। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप अपने स्टाफ का नंबर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि मेरे शॉप पे तीन चार लोग काम करते हैं, तो उसमें से जो भी मेरा भरोसेमंद स्टाफ है उसका मोबाइल नंबर मैं इसमें ऐड कर दूंगा। अब ऐड करूंगा तो कोई भी क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करेगा तो मेरे स्टाफ के मोबाइल नंबर पर भी बोलेगा और मेरे पास भी बोलेगा। तो इसका फायदा ये है कि जो भी आपके स्टाफ हैं वो परेशान नहीं होंगे क्योंकि नोटिफिकेशन उनको भी मिलता रहेगा। तो दोस्तों ये है phonepe business. आप इसमें इस तरीके से अकाउंट बना सकते हैं और इसको कंप्लीट यूज कर सकते हैं।